अलो दोस्तों कैसे आप से वाई होग सब बड़े होगे तो जैसे कि आप जानते है कि 2024 का जावा को पिराक एडिशन है वो जो है आ गया है और इसके जाथ क्या-क्या अपडेट देखने के लिए मिलते हैं क्या-क्या नए फीचर देखने के मिलते हैं उन चीदों के बारे में हम बात करने माले इस वीडियो में और complete जो है information आपको provide करेंगे तो दोस्तों सबसे पहले बताते हैं इसके अंदर changes क्या-क्या है तो दोस्तों अगर इंजन की बात करें तो इंजन में as such कोई भी बड़ा change नहीं है इंजन जो है almost same ही है इसमें जो minor changes करे गए हैं उनकी बात क जो कि यार ना बहुत premium लगती है बहुत ही सुंदर लगती है उसी के साथ साथ दोस्तों इसकी premium निसको इन्हेंस करने के लिए इन्होंने क्या करा है इन्होंने brass के जो badges है वो fuel tank पर दे दिये हैं और दोस्तों उसी के साथ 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 अगर आप प्रेंट देखोगे टैंक दे देखोगे तो यहां पर आपको golden करके stripe दिख जाते हैं जो कि यार इसकी premium निसको ना और भी बढ़ाते हैं तो यह चीज़े बहुत बढ़िया है और उसी के साथ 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 दोस्तों इसके सीट कवर है उसको चेंज कर दिया है तो देखिए साथ के जो सीट है वो सोड़ी दोस्तों आपको आगे कर दिया है इसके साथ थोड़ा बहुत देखने के जिए जैसे कि आपको पता है इसके साथ आपको 334cc का सिंगल सिलिंडर लिक्विट कूल इंजन देखने के मिल जाता है जो कि दोस्तों प्रेडियूस करता है 30BHP and 30Nm of torque और उसका डिजाइन दोस्तों सेम ओल डिजाइन आ जाता है पूरा हेलोजन आपको सेटप देखने के लिए मिल जाता है और उसके साथ दोस्तों जैसे की जावा की सारी bikes में हाइलाइट होता है कि इनके साथ भी आपको मिलते हैं dual exhaust तो भाई ये बहुत बढ़िया चीज़ है बार और मिरर मिल जाते है spoke wheelie देखने के मिलते हैं दोस्तों इसके साथ alloy का भी option नहीं आया है और जो इसकी access room cost है वो आपको पढ़ने वाली है 2.13 lakh rupees in Delhi तो भाई ये था Java के 2024 edition का update और ये जो वीडियो है आपके लिए इंफोर्मेटिव रहा हो अगर ये वीडियो इंफोर्मेटिव रहा हो तो प्रीस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हम आपसे मिलते हैं किसी और वीडियो में Till then take care, bye bye and see you